जो अगला टॉपिक है यह राजनीति विज्ञान से संबंधित है। इस टॉपिक के तहत स्टूडेंट्स हम लोग संवैधानिक उपचारों के अधिकार पे डिस्कशन करेंगे। जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है भारतीय संविधान में, यह संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत भारतीय नागरिकों को प्रदान किया गया है। और यह अधिकार जो दिए गए हैं भारतीय नागरिकों के संबंध में या न्यायपालिका को दिए गए हैं। अनुच्छेद 32 के तहत न्यायपालिका व्यक्ति के जो मूलभूत अधिकार हैं, जो भारतीय संविधान में के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर और अनुच्छेद 35 तक नागरिकों के मूल अधिकारों का उल्लेख किया गया है, उसको प्रवर्तित कराने के लिए यानी उसको लागू कराने के लिए और मूल अधिकारों की रक्षा करने के लिए उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालयों को संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों की रक्षा का प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया। <clears throat> अगर अनुच्छेद 32 की बात की जाए तो अनुच्छेद 32 के चार भाग हैं। पहले भाग के तहत व्यक्ति मूल अधिकारों के उल्लंघन को लेकर उच्चतम न्यायालय में एक आवेदन कर सकता है और आवेदन के साथ ही साथ जो अनुच्छेद 32 है, अनुच्छेद 32 दो यह कहता है, मैंने बताया कि अनुच्छेद 32 के चार भाग हैं, चार पार्ट हैं इसके, अनुच्छेद 32 एक दो तीन चार। तो एक आवेदन की बात करता है। अनुच्छेद 32 दो के तहत सुप्रीम कोर्ट को या राज्यों के जो उच्च न्यायालय हैं इनको पांच प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार संविधान के द्वारा दिया गया है। अनुच्छेद बत्तीस तीन संसद को यह अधिकार देता है कि संसद उच्च न्यायालय यानी कि भाग बत्तीस दो के तहत उच्च न्यायालयों को जो रिट जारी करने का या उच्चतम न्यायालयों को जो रिट जारी करने निर्देश देने का जो अधिकार दिया गया है वह न्याय न्यायपालिका के निचले तबके तक उसे हस्तांतरित कर सकती है। यानी कि अगर उच्च यानी अगर उच्चतम न्यायालय चाहे तो अपने इस अधिकारों का प्रयोग करते हुए या संसद अपने इस अधिकारों का प्रयोग करते हुए मूल अधिकारों से संबंधित विवादों को निचली अदालतों में भी भेज सकती है और वहाँ पे सुनवाई इसकी हो सकती है। और अनुच्छेद चार जो है यह मूल अधिकारों के प्रवर्तन से ही संबंधित है। इसके तहत व्यक्ति को मूल अधिकारों, इसके तहत व्यक्ति को मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने के अधिकार के निलंबन, यानी कि मूल अधिकारों को अगर परिवर्तित कर रहा है तो उसे निलंबन के अधिकार से संरक्षण प्रदान किया गया। लेकिन विशेष परिस्थितियों को छोड़ के, जैसे इमरजेंसी में मूल अधिकारों के निलंबन, मूल अधिकारों का निलंबन किया जा सकता है, लेकिन वैसे नहीं किया जाता। तो इमरजेंसी के समय भी, यानी अगर देश में आपातकाल लागू हो तो उस समय भी आर्टिकल बीस, यानी कि अनुच्छेद बीस अपराधों के संबंध में दोष सिद्धि से संरक्षण और अनुच्छेद इक्कीस जीवन रक्षा का अधिकार, इनको नहीं हटाया जा सकता, इनका निलंबन नहीं किया जा सकता। तो अब हम सीधे आर्टिकल बत्तीस पे आते हैं, बत्तीस दो पे आते हैं। आर्टिकल बत्तीस दो भारतीय उच्चतम न्यायालय को पाँच प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार प्रदान करता है। इसके तहत पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा है आपका परमादेश, तीसरा है प्रति, प्रतिषेध, चौथा है उत्प्रेषण और पांचवा है अधिकार परीक्षा। ये पांच प्रकार के रिट न्यायालय मूल अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए और मूल अधिकारों की रक्षा के लिए लागू करता है। पहला, अगर पहले की बात की जाए जो बंदी प्रत्यक्षीकरण की बात है, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण का अर्थ होता है कि सामने उपस्थित करना, यानी अगर कोई बंदी है, यानी या रिट जो उच्चतम न्यायालय या जो न्यायालय होते हैं ऐसे व्यक्ति या प्राधिकार के खिलाफ जारी करते हैं जिसने किसी व्यक्ति को अवैध रूप से निरुद्ध कर रखा है, उसे बंद कर रखा है, तो न्यायालय क्या करता है, अपने इस आदेश के तहत वह उस व्यक्ति को अपने समक्ष उपस्थित करवाता है और उपस्थित करवाने के बाद उसकी वैधता की जांच करता है कि इनकी गिरफ्तारी वैध या, या अवैध है। लेकिन इस मामले में अगर देखा जाए तो व्यक्तिगत रूप से ये ज़रूरी नहीं है कि इस मामले में व्यक्तिगत रूप से उस व्यक्ति की उपस्थिति न्यायालय में अनिवार्य हो, उसके जगह पे कोई और व्यक्ति भी जाके, यानी तो देखते हैं आप लोग वकील के माध्यम से लोग क्या करते हैं, ऐसे केस को सॉल्व करते हैं। दूसरा है <clears throat> आपका परमादेश। परमादेश का अर्थ होता है हम आदेश देते हैं, यानी न्यायालयों के द्वारा या आदेश दिया जाता है, या आदेश किसी व्यक्ति, किसी प्राधिकारी या किसी संस्था के खिलाफ, किसी संस्था के बारे में दिया जाता है जिसने क्या, जिसने अवैध रूप से कोई कार्य किया हो, खास करके जो इस संबंध में है।
इस इस संबंध में लोक पदाधिकारी या अधीनस्थ न्यायालयों को ये रिट जारी करता है सुप्रीम कोर्ट, और इसमें उनके लोक कर्तव्यों की याद दिलाई जाती है। यानी कि यह जो रिट होता है यह सार्वजनिक व्यक्तियों के खिलाफ ही जारी किया जा सकता है, यानी जो सरकारी कर्मचारी वगैरह हैं उन्हीं के खिलाफ जारी किया जा सकता है। या किसी निजी व्यक्ति या निजी संस्था या जो एडहॉक पे जो तदर्थ होते हैं उनके खिलाफ यह परमादेश जारी नहीं होता। अब अगला जो है अनुच्छेद बत्तीस दो के तहत जो सुप्रीम कोर्ट या उच्च न्यायालयों या वो न्यायालयों को जो रिट जारी करने का अधिकार दिया गया है मूल अधिकारों की रक्षा से प्रवर्तन प्रवर्तन के संबंध में, वह आपका है प्रतिषेध। प्रतिषेध का अर्थ होता है मना करना, यानी कि और यह जो आदेश है उच्चतम न्यायालय क्या करता है, अपनी निचली अदालतों को या या अर्ध न्यायिक जो अधिकरण होते हैं उनके खिलाफ जारी करता है और जारी करता है अगर कोई मामला, खास करके ऐसे मामलों को वह क्या करता है, रोक देता है। यानी कि अगर ए, कोई केस चल रहा है और उनके प्राधिकार के अंतर्गत नहीं आता है, उनके क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आता है, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, ऐसे मामलों को मना कर देगा कि आप ऐसे मामलों को न देखिए और उन्हें रोकने का वह काम करता है। और ख़ास करके यह प्राकृतिक न्याय के उल्लंघन से रोकती है। यह रिट सिर्फ न्यायिक या अर्ध न्यायिक अधिकरणों के खिलाफ ही जारी की जाती है, या कार्यपालिका विधायिका इनके खिलाफ नहीं जारी की जा सकती। तो यह कार्रवाई किसी न्यायालय या अधिकरण के लंबित होने के मामले में ही चलाई जा सकती है। यानी अगर कोई केस है जो काफ़ी लंबा खिंच गया है तो यह आदेश उच्चतम न्यायालय द्वारा निचली अदालतों को दिया जाता है, उस केस को और खास करके रोक के उसे अपने यहाँ मंगा लेता, मना कर देता है कि आपके अधिकारिता क्षेत्र से बाहर या आपके बस की बात नहीं। अब बत्तीस दो की अगर अगले रिट की बात करें जिसे हम उत्प्रेषण कहते हैं, तो उत्प्रेषण का अर्थ होता है सीधे सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, ये सुप्रीम कोर्ट इसे रोक देता है, यानी कि इसे रोक देता है या सूचित करना कहा जाता है या मंगवा लेना कहा जाता है। यानी कि यह भी एक और यह भी एक न्यायिक आदेश है या रिट है जो उच्चतम न्यायालय द्वारा अपनी निचली अदालतों को के खिलाफ जारी किया जाता है, जिसके तहत निचले कोर्ट में ऐसे अगर केस चल रहे हों जिसे सुप्रीम कोर्ट को लगे कि यह उनकी अधिकारिता है, उनके बस की बात, तो उसे क्या करेगा, वह अपने यहाँ मंगवा लेता है और वहाँ पे वह प्रतिबंध लगा देगा। इसके तहत और यह जो यानी उत्प्रेषण की जो प्रोसेस है, अगर कोई केस में, खास करके केस में अगर निर्णय दिए जा चुके हों, तो उत्प्रेषण में अगर निर्णय दिए जा चुके हों तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, उस निर्णय को रद्द कर देता। जबकि वहीं अगर प्रतिषेध रिट की बात होती है तो प्रतिषेध में क्या होता है, अगर कोई कार्रवाई चल रही है, चलने के दौरान और लंबी प्रोसेस हो गई तो ऐसे केस में क्या करेगा, उसे रोक देगा, मना कर देगा, अपने यहाँ मंगा ले। तो दोनों अगर प्रतिषेध की बात की जाए और और उत्प्रेषण की बात की जाए, ठीक है, तो प्रतिषेध और उत्प्रेषण दोनों क्या है, उच्चतम न्यायालय अपनी निचली अदालतों के खिलाफ एक आदेश जारी करता है, जिस या जो अर्ध न्यायिक अधिकरण होते हैं, जैसे एनजीटी हो गया, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण, तो उनके खिलाफ वो जारी कर, करता है। और ये क्या होते हैं, या अर्ध न्यायिक आदेश होते हैं। तो सिर्फ यह न्यायपालिका के खिलाफ ही उत्प्रेषण और प्रतिषेध जारी किए जा सकते हैं, या किसी कार्यपालिका विधायिका के खिलाफ यह आदेश सुप्रीम कोर्ट द्वारा मूल अधिकारों के संबंध में जारी नहीं किए जाते। अब लास्ट की बात करें, जो पांचवा रिट सुप्रीम कोर्ट जारी करता है, यह है कि जिसे इंग्लिश में क्यो वारंट कहा जाता है, जिसे हिंदी में अधिकार परीक्षा कहते हैं। अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए यह सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, यह खास करके किसी लोक सेवक से संबंधित मामलों के संबंध में यह आदेश देता है, उससे पूछता है, और ख़ास करके किसी ऐसे पद पे, किसी ऐसे सरकारी या सार्वजनिक पद पे अगर कोई व्यक्ति अवैध रूप से बैठा तो उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट या उच्च, जो उच्च न्यायालय या न्यायपालिका होती है, एक आदेश जारी करती है कि आप किस कारण से या किस वजह से और किस तरीके से आप इस पद पर बैठे हैं, इसका कारण बताओ, नोटिस। तो यानी कि वह उसकी वैधता की जांच करती है। तो यह किसी लोक सेवक, लोक पदाधिकारी के विरुद्ध जारी किया जाता है। मतलब इसका शाब्दिक अर्थ होता है अधिकार परीक्षा का कि आपका प्राधिकार क्या है, आपका अधिकार क्या है, आपने इस पद को क्यों धारण किया है जबकि आप इसके योग्य नहीं हैं। इस रिट हेतु आवेदन कोई भी व्यक्ति कर सकता है, उसका उस पद से हितबद्ध होना या उस पद का दावेदार होना आवश्यक नहीं है। जरूरी नहीं है कि जो व्यक्ति या रिट फाइल कर रहा है वह वह उस पद को पाने के लिए हो या उसके हकदार में हो या उसके हकदार में न हो या उस पद से कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर वह संज्ञान लेता है तो ऐसे रिट वह सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर सकता है या सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है, रिट को बना के और उसको उससे अधिकार परीक्षा के तहत पूछ सकता है। और अगर वह अवैध रूप से अगर उस पर पाया जाता है, उस पद पे, सार्वजनिक पद पे बैठा हुआ, तो उसे तुरंत तत्काल प्रभाव से हटा दिया जाए। तो हमने देखा कि जो अनुच्छेद 32 है, जिसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है, यानी अनुच्छेद 32 को प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा कहा है। क्योंकि अगर देखा जाए आर्टिकल 32 को, तो जो बत्तीस दो के तहत जो सुप्रीम कोर्ट को पांच प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार, यानी जो अधिकार प्रदान किया गया है, जिसके तहत वह नागरिकों के मूल अधिकारों की सुरक्षा करता है। तो एक तरफ अगर मूल अधिकार दिए हैं अगर हमारे संविधान ने, तो दूसरी तरफ उसे लागू करने का अधिकार भी सुप्रीम कोर्ट को दिया है। इसी में एक टॉपिक और आता है, ए, जिसे हम जनहित याचिका कहते हैं, जिसे पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहते हैं। यह मामला आपका 1974-75 के समय में आया था। खास करके था कि मूल अधिकारों के उल्लंघन से संबंधित बहुत से मामले सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंच पाते थे। तो उस समय उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के आसपास सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस पी एन भगवती थे। पी एन भगवती ने एक आदेश इशू किया, जारी किया, जिसके तहत यह हुआ कि अगर किसी समाचार पत्र में कोई मामला ऐसा निकलता है या समाचार पत्र के अलावा अगर कोई व्यक्ति, कोई संस्था भी अगर किसी दूसरे व्यक्ति के अगर मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है और वह व्यक्ति इतना सक्षम नहीं है कि वह सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकता है, तो वह क्या करता है, वह दूसरे व्यक्ति भी उन मूल अधिकारों से संबंधित मामले के, यानी कि अगर व्यक्ति के मूल अधिकारों का हनन हो रहा है किसी व्यक्ति, संस्था या किसी सरकार या राज्य के द्वारा, तो उसको लेके वह क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में या उच्च उच्च न्यायालयों में क्या कर सकते हैं, वह रिट दाखिल करते हैं। तो ये रिट क्या हो सकता है, खत के माध्यम से भी हो सकता है, लेटर के माध्यम से, और साथ ही साथ या समाचार पत्रों में अगर कोई चीज़ छपती है तो उसको भी सुप्रीम कोर्ट संज्ञान में लेते हुए उस पर सुनवाई कर सकता है, अगर वह मूल अधिकारों से संबंधित है। तो यह आर्टिकल बत्तीस व्यक्ति के मूल अधिकारों से संबंधित जो, तो खास करके इसका जनहित याचिका का प्रयोग मुकदमों के निपटारे के लिए नहीं किया गया कि इतने अधिक मुकदमे हैं इनका निपटारा कैसे किया जाए। आर्टिकल बत्तीस जो जनहित याचिका लाया गया उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में, यह सिर्फ व्यक्ति के मूल अधिकारों के हनन से ही संबंधित रहा। ठीक है, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं स्टूडेंट। Thank you, धन्यवाद।